Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज इस वीडियो में हम लोग protein trafficking का पार्ट सेकंड डिस्कस करेंगे। पार्ट फर्स्ट में हम लोग देख चुके थे कैसे प्रोटीन जो है इंपोर्ट होती है nucleus में, एज वेल एज कैसे प्रोटीन nucleus से एक्सपोर्ट होती हैं साइटोप्लाज्म में। ठीक है, अब हम चलते हैं पार्ट सेकंड की तरफ। इस पार्ट में हम लोग देखेंगे कि जो आपकी प्रोटीन्स हैं अब वो कैसे इंपोर्ट होंगी माइटोकॉन्ड्रिया में, प्रोटीन्स कैसे इंपोर्ट होंगी माइटोकॉन्ड्रिया में, हमें ये देखना है इस पार्ट में। तो देखिएगा, ध्यान से सुनिए मेरी बात। इसके लिए पहले आप कुछ चीज़ें समझिए। देखिए, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया हमें पता है कैसा होता है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है। ठीक है, अब इस माइटोकॉन्ड्रिया में कैसे प्रोटीन इंपोर्ट होंगी, देखिए ऐसा नहीं है कि माइटोकॉन्ड्रिया खुद की अपने, देखिए माइटोकॉन्ड्रिया खुद का ही अपने, क्योंकि इसका खुद का क्या होता है, आरएनए होता है, खुद का सब कुछ होता है, तो ये अपने प्रोटीन्स भी बनाता है, लेकिन कुछ प्रोटीन से nucleus से लेता है अपनी सिंथेसिस के लिए। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि सारे प्रोटीन माइटोकॉन्ड्रिया खुद ही बना लेता है, कुछ माइटोकॉन्ड्रिया कुछ प्रोटीन्स बाहर से भी लेता है। तो उन प्रोटीन्स का इम्पोर्ट कैसे होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है आपका, डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है। माइटोकॉन्ड्रिया पे एक आउटर मेम्ब्रेन होती है, आउटर मेम्ब्रेन, और एक क्या होती है आपकी इनर मेम्ब्रेन होती है। Outer membrane and inner membrane, इस तरीके से। अगर ये माइटोकॉन्ड्रिया है आपका तो ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई, ठीक है, और इसकी इनर अगर मेम्ब्रेन की मैं बात करूं तो ये इनर मेम्ब्रेन हो, ठीक है, ये आउटर मेम्ब्रेन और ये इनर मेम्ब्रेन, और इन दोनों के बीच में जो स्पेस होता है उसे क्या बोलते हैं, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। ये जो बीच में वाइट कलर का है इसको क्या बोलते हैं, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। ठीक है, और ये जो अंदर यहाँ पर जो मैं आपको कलर करके दिखाती हूँ, ये जो येलो कलर में मैंने कलर किया है, ये इसको, ये क्या होता है आपका, ये है आपका मैट्रिक्स। क्या है, मैट्रिक्स। ठीक है, मैं इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में भी एक बार कलर कर दे रही हूँ।
अब देखिए, अब देखिए क्या है कि आउटर मेम्ब्रेन है माइटोकॉन्ड्रिया में, इनर मेम्ब्रेन है, मैट्रिक्स है और दो मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस है उसे बोलते हैं हम इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। ठीक है, तो अब हम अगर आगे चलें तो देखिएगा, देखिए प्रोटीन को इंपोर्ट होने के लिए, कोई भी प्रोटीन है अगर उसे माइटोकॉन्ड्रिया में अंदर इंपोर्ट होना है तो उसे उसके लिए कुछ ट्रांसलोकॉन्स की रिक्वायरमेंट होती है। की रिक्वायरमेंट होती है ट्रांसलोकॉन्स की, ट्रांसलोकॉन्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो हम देखेंगे पहले आउटर मेम्ब्रेन में कौन से ट्रांसलोकॉन्स होते हैं, देन, देन इनर मेम्ब्रेन में कौन से ट्रांसलोकॉन्स होते हैं। ध्यान से सुनिएगा, जो आउटर मेम्ब्रेन के ट्रांसलोकॉन्स होते हैं उसे बोलते हैं हम टॉम। आउटर मेम्ब्रेन के ट्रांसलोकॉन्स को क्या बोलते हैं? टॉम। टॉम की फुल फॉर्म क्या है? Translocase, translocase of the outer membrane. ठीक है, अब कौन कौन से ट्रांसलोकेज होते हैं आउटर मेम्ब्रेन में? तो सेवन डिफरेंट सब यूनिट्स से बना होता है ये टॉम कॉम्प्लेक्स। टॉम कॉम्प्लेक्स जो है, ये जो टॉम कॉम्प्लेक्स है कितनी सब यूनिट से बना होता है? सेवन सब यूनिट से, सेवन सब यूनिट। कौन कौन सी सब यूनिट होती हैं ये देखिएगा, यहाँ लिखती हूँ एक एक करके। कौन कौन सी सब यूनिट्स होती हैं देखिए, आपकी फर्स्ट हो गई ट्वेंटी, टॉम ट्वेंटी, रुकिए मैं दूसरे कलर से लिखती हूँ, टॉम ट्वेंटी, टॉम ट्वेंटी टू, ठीक है, टॉम ट्वेंटी, टॉम ट्वेंटी टू, टॉम सेवेंटी, सेवेंटी, टॉम फोर्टी, कितनी हो गई? फोर हो गई। देन टॉम फाइव, TOM five, TOM six, TOM seven. इस सेवन क्या हो गई आपकी? सब यूनिट्स हो गई। TOM complex, TOM complex इन सेवन सब यूनिट से बनता है। TOM twenty, twenty two, seventy, forty, five, six, seven. ये जो जैसे ट्वेंटी है तो इसका मॉलिकुलर वेट है इस सब यूनिट का ट्वेंटी किलो डाल्टन, तो उससे बना है ये। समझ आया? अब देखो जो ये फाइव सिक्स सेवन है, फाइव सिक्स सेवन है, ये जो सब यूनिट्स हैं ये क्या रोल प्ले करती हैं? ये टॉम कॉम्प्लेक्स की असेंबली एंड डायनेमिक्स को मेंटेन करने का काम करती हैं। इसमें इन्वॉल्व होती हैं असेंबली एंड डायनामिक्स का, assembly and dynamics. TOM complex की असेंबली और डायनामिक्स के लिए क्या होते हैं? रिक्वायर्ड होती हैं फाइव सिक्स सेवन सब यूनिट। ठीक है, वहीं पर अगर बात की जाए आपके ट्वेंटी, ट्वेंटी टू और सेवेंटी जो सब यूनिट्स होती हैं वो क्या करती हैं? कोई भी, कोई भी प्रिकर्सर प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करती हैं, कोई भी, मैं यहाँ लिख देती हूँ ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, सेवेंटी क्या करती हैं? प्रिकर्सर प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करती हैं, प्रिकर्सर प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करती हैं, रिकॉग्नाइज, ठीक है। और कहाँ भेजती हैं? टॉम फोर्टी, जो कि एक सेंट्रल कंपोनेंट होता है, सेंट्रल मतलब आप कह सकते हैं सेंट्रल कंपोनेंट है, तो उसको टॉम फोर्टी को ये प्रिकर्सर प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करके टॉम फोर्टी के पास भेजती हैं। अभी समझ आएगा आगे कैसे, मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ मैंने अब तक क्या बोला, ध्यान से सुनना। देखो माइटोकॉन्ड्रिया है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेली है, उसमें आउटर मेम्ब्रेन होगा, इनर मेम्ब्रेन होगा। आउटर मेम्ब्रेन में, आउटर मेम्ब्रेन जो होता है उसमें टॉम कॉम्प्लेक्स होता है, translocase of the outer membrane, ठीक है, टॉम की फुल फॉर्म है। ये सेवन सब यूनिट से मिलकर बना होता है, twenty, twenty two, seventy, forty, five, six, seven. जो फाइव सिक्स सेवन होती हैं वो रिक्वायर्ड होती हैं टॉम कॉम्प्लेक्स के असेंबली और डायनामिक्स को की मेंटेन, या आप कह सकते हो उनके टॉम कॉम्प्लेक्स के लिए ही रिक्वायर्ड होती हैं उसकी असेंबली और डायनामिक्स के लिए। लेकिन जो ट्वेंटी, ट्वेंटी टू और सेवेंटी होती हैं ये क्या करती हैं? प्रिकर्सर प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करती हैं और टॉम फोर्टी को भेजती हैं, टॉम फोर्टी के पास भेजती हैं, ठीक है। टॉम फोर्टी क्या है? एक सेंट्रल कंपोनेंट है, चैनल फॉर्मिंग है टॉम फोर्टी, ठीक है। अभी आगे जब हम ये फिगर देखेंगे ना तो समझ आएगा कि कैसे प्रोटीन जो है रिकॉग्नाइज हो रही है, ठीक है। अभी पहले बेसिक समझते हैं हम लोग। वहीं पर अगर हम लोग इनर मेम्ब्रेन की बात करें, अब इनर मेम्ब्रेन को मैं नेक्स्ट पेज पे बता रही हूँ क्या क्या होता है इनर मेम्ब्रेन में, क्योंकि यहाँ स्पेस नहीं है। देखो अगर इनर मेम्ब्रेन की बात की जाए माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन की, ठीक है, अब इनर मेम्ब्रेन में भी कोई ऑब्वियसली कॉम्प्लेक्स होगा, तो उस कॉम्प्लेक्स को हम बोलते हैं टिम कॉम्प्लेक्स। टिम, टिम की फुल फॉर्म क्या है? Translocase of the inner membrane.
Translocase of the inner membrane. अब ये टिम कॉम्प्लेक्स दो चीज़ से होता है, टिम 23 कॉम्प्लेक्स को कंसिस्ट करता है एंड टिम 22 कॉम्प्लेक्स को कंसिस्ट करता है। टिम कॉम्प्लेक्स किसको कंसिस्ट करता है? टिम 23 को एंड टिम 22 को। इतना बात समझ आया? ठीक है, टिम 23 एंड टिम 22 दो कॉम्प्लेक्स होते हैं। अब टिम 23 थ्री आप कह सकते हैं मेम्ब्रेन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। टिम 23 थ्री मेम्ब्रेन प्रोटीन से मिलकर बना होता है। First is TIM 50, TIM 50, second is TIM 23 and third is TIM 17। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, टिम कॉम्प्लेक्स दो कॉम्प्लेक्स से बन, मिलके बना होता है, टिम 23 और टिम 22। टिम 23 जो है टिम 50 को इंक्लूड करता है, 23 को और 17 को, ठीक है। वहीं पर अगर बात की जाए टिम 22 कॉम्प्लेक्स, ये किस किस को कंसिस्ट करता है? टिम 22 कॉम्प्लेक्स किस किस को कंसिस्ट करता है? TIM 18, TIM 22 and TIM 54, ठीक है, टिम 18, 22 और 54 को, ठीक है। इतना बात समझ आया? चलो अब आगे चलते हैं। ये बहुत बेसिक था, इसमें कुछ इतना टफ वाला पार्ट नहीं था। अब देखो, अब आपकी जैसे प्रोटीन है, ठीक है, कोई प्रोटीन है, अब ये इंपोर्ट होनी है, ये क्या होनी है? माइटोकॉन्ड्रिया में इंपोर्ट होनी है। तो इस प्रोटीन को इंपोर्ट होने के लिए देखो ध्यान से सुनो, ये प्रोटीन जब इंपोर्ट होगी माइटोकॉन्ड्रिया में तो डिपेंड करता है कि इसे कहाँ इंपोर्ट होना है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया के पास क्या क्या रीज़न है। फर्स्ट रीज़न है मैट्रिक्स। देन बात की जाए माइटोकॉन्ड्रिया में प्रोटीन इनर मेम्ब्रेन पे भी ट्रांसपोर्ट हो सकती है, मतलब इंपोर्ट हो सकती है, और प्रोटीन आउटर मेम्ब्रेन पर भी इंपोर्ट हो सकती है। भाई प्रोटीन को कहाँ जाना है? मैट्रिक्स में जाना है, प्रोटीन को इनर मेम्ब्रेन में जाना है या आउटर मेम्ब्रेन में जाना है? प्रोटीन को कहाँ जाना है? जैसे यहाँ से देखिए, यहाँ से समझिए, ये आपकी सपोज कीजिए ये वाली मैं प्रोटीन बना रही हूँ एक, ये पर्पल कलर में मैंने प्रोटीन बनाई, ठीक है, ये प्रोटीन है आपकी, ठीक है, ये प्रोटीन है। अब इस प्रोटीन को कहाँ जाना है? आउटर मेम्ब्रेन में जाना है, इस प्रोटीन को इनर मेम्ब्रेन में जाना है, या इस प्रोटीन को आपके मैट्रिक्स में जाना है, कहाँ जाना है, तो ये डिपेंड करता है। तो इसलिए तीन हम जो प्रोटीन है वो तीन तरीके से पढ़ेंगे कि किस तरीके से प्रोटीन की टारगेटिंग होती है मैट्रिक्स में, कैसे प्रोटीन माइटोकॉन्ड्रियल प्रोटीन की टारगेटिंग होती है इनर मेम्ब्रेन में, और कैसे माइटोकॉन्ड्रियल प्रोटीन की टारगेटिंग होती है आउटर मेम्ब्रेन में। तो इस वीडियो में मैं बस ये पढ़ाऊंगी कि प्रोटीन की कैसे टारगेटिंग होती है मैट्रिक्स में। सिर्फ आज जो हम कवर करेंगे पार्ट, वो मैट्रिक्स वाला पार्ट कवर करेंगे, अदरवाइज वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाती है, मैं भी थक जाती हूँ। तो देखो अब ध्यान से चलना, ध्यान से सुनना मेरी बात। देखो कोई भी प्रोटीन है, जैसे ये प्रोटीन है, ठीक है, इस प्रोटीन के पास क्या होता है, एक प्री सीक्वेंस होता है। क्या होता है, ये प्री सीक्वेंसेस प्रेजेंट होते हैं, प्री सीक्वेंसेस, ठीक है। ये जो प्री सीक्वेंस होता है ये एन टर्मिनल पर प्रेजेंट होता है। माइटोकॉन्ड्रियल प्रोटीन के कहाँ पे प्रेजेंट होता है, एन टर्मिनल पर। ये N terminal matrix targeting sequence होता है। प्री सीक्वेंस क्या है, N terminal matrix targeting sequence, जो ये मैट्रिक्स में टारगेट करता है। प्रोटीन कहाँ जाएगी, मैट्रिक्स में, क्योंकि हम मैट्रिक्स का केस पढ़ेंगे आज। तो प्रोटीन पर N terminal matrix targeting sequence होता है, जिसे आप बोलते हैं प्री सीक्वेंस। ये जो प्री सीक्वेंस होता है किसमें रिच होता है, ये basic positively charged amino acid rich होता है। Basic basic positively charged amino acid rich होता है, ठीक है। बेसिक पॉजिटिवली चार्ज्ड में भी lysine and arginine, lysine and arginine, ठीक है। दोबारा रिपीट कर रही हूँ, ये जो प्री सीक्वेंस है ये N terminal matrix targeting sequence होता है। ये आपका लाइसिन एंड आर्जिनिन रिच होता है, या फिर आप कह सकते हैं basic positively charged amino acid rich होता है। कभी भी इसमें नेगेटिवली चार्ज्ड एसिडिक रेसिड्यूज नहीं आते, नेगेटिवली चार्ज्ड एसिडिक रेसिड्यूज नहीं आते हैं, ठीक है, इस प्री सीक्वेंस में। इतनी बात समझ आई। अब देखिएगा ये जो प्री सीक्वेंस होता है ये 25 to 35 amino acid का रिच होता है, होता है 25 टू 35 अमाइनो एसिड, ठीक है। अब चलो अब हम देखेंगे कि किस तरीके से टारगेटिंग होती है। बहुत अच्छे से समझाऊंगी मैं, ध्यान से समझना। अच्छा एक बात और देखो, अगर आपका ये प्रोटीन है, ठीक है, इसको मैट्रिक्स में जाना है तो इसके लिए इस प्रोटीन को पार्शियली अनफोल्डेड होना होगा, होता है कि मतलब पूरी, ऐसा ना हो कि पूरी तरीके से प्रोटीन फोल्डेड हो, नहीं, तो इसको पार्शियली अनफोल्डेड होना पड़ता है। उसके लिए कौन रिक्वायर्ड होता है, cytosolic H S P seventy, cytosolic H S P seventy. Cytosolic H S P seventy क्या कहता है, वो करता है कि जो प्रोटीन अनफोल्डेड है, जो प्रोटीन अनफोल्डेड है वो अनफोल्डेड ही रहे, तो वो क्या करता है, बाइंड कर जाता है प्रोटीन पर। मैं देखो समझाती हूँ कैसे, ध्यान से सुनना मेरी बात।
ये देखो कलर यूज कर लेते हैं ब्लैक, जिससे हमें दिखे। देखो ये क्या है आपका प्रोटीन है, ये क्या है आपका प्रोटीन। प्रोटीन पर ये देखो प्री सीक्वेंस है, पॉजिटिवली रिस्ड है, दिख रहा है पॉजिटिवली रिस्ड। तो इस, इस पे कौन बाइंड किया हुआ है, cytosolic H S P seventy. Cytosolic H S P seventy क्या करता है, ये ध्यान रखता है कि प्रोटीन फोल्ड ना हो जाए, प्रोटीन फोल्ड ना हो जाए, इसीलिए साइटोसोलिक एच एस पी सेवेंटी जो है इस पर बाइंड करता है। और इसके लिए क्या होता है, एक ए टी पी यूज्ड होता है, ए टी पी जो है हाइड्रोलाइज्ड होता है और ए डी पी बनता है, ए टी पी की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखो सबसे पहले कौन प्रोटीन को रिकॉग्नाइज करेगा, देखो सबसे पहले क्योंकि मैट्रिक्स में जाना है प्रोटीन को, ध्यान से सुनना मेरी बात, क्योंकि प्रोटीन को कहाँ जाना है, आपके मैट्रिक्स में जाना है। तो मैट्रिक्स में जाने के लिए उसे पहले आउटर मेम्ब्रेन से गुजरना होगा, आउटर मेम्ब्रेन से, फिर उसे कहाँ से गुजरना होगा, उसके बाद उसे इनर मेम्ब्रेन से गुजरना होगा, देन ही वो मैट्रिक्स में जा सकती है। प्रोटीन को अगर आपके मैट्रिक्स में जाना है तो पहले आउटर मेम्ब्रेन को क्रॉस करना पड़ेगा, देन इनर मेम्ब्रेन को, ठीक है। इट मीन्स दैट उसे पहले टॉम कॉम्प्लेक्स को क्रॉस करना होगा, देन टिम कॉम्प्लेक्स को, तब वो मैट्रिक्स में जा पाएगी। बात समझ आई? अब ध्यान से समझना। देखो प्रोटीन पर प्री सीक्वेंस है, इस प्री सीक्वेंस को सबसे पहले रिकॉग्नाइज करता है, सबसे पहले ये प्री सीक्वेंस बाइंड होता है टॉम ट्वेंटी से। देखो मैं अलग तरीके से कलर करती जाऊंगी तो तुमसे तुम लोगों को समझ आता जाए टॉम ट्वेंटी कौन सा है। देखो ये है टॉम ट्वेंटी, सबसे पहले फर्स्ट बाइंड करेगी ये किससे, ट्वेंटी से, इस वाले से, ठीक है, इस वाले से कॉम्प्लेक्स से ये बाइंड करेगी। ये दिख रहा है इस वाले कॉम्प्लेक्स से बाइंड की हुई है, इस कॉम्प्लेक्स से सबसे पहले बाइंड करेगी आपकी प्रोटीन। ये देखो, ठीक है, सबसे पहले प्री सीक्वेंस ने इसको इससे बाइंड किया, ठीक है। फर्स्ट प्री सीक्वेंस फर्स्ट किससे बाइंड करेगा, टॉम ट्वेंटी से, फिर इसको ट्रांसफर कर दिया जाएगा टॉम फाइव के पास। टॉम फाइव के पास क्या कर दिया जाएगा, ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब देखो ये टॉम फाइव है, ये दिख रहा है, ये टॉम फाइव है, ये टॉम फाइव, देखो एरो भी दिखा रखा है कि टॉम जैसे ही ट्वेंटी ने इसे रिकॉग्नाइज किया, इसे कहाँ ट्रांसफर कर दिया गया, टॉम फाइव पर। और फिर उसके बाद जो आपका सेंट्रल कंपोनेंट था, जो सेंट्रल कंपोनेंट कौन सा था, टेम टॉम फोर्टी, उस फिर वो क्या करती है, ये इंपोर्ट पोर्ट टॉम फोर्टी से पास होना शुरू करती है। देखो ये है टॉम फोर्टी, दिख रहा है टॉम फोर्टी, ये पूरा ये क्या है, टॉम फोर्टी है। मैं इसे अलग कलर से बना कलर, ये वाला क्या है, टॉम फोर्टी, ठीक है, टॉम फोर्टी। यहाँ से अब क्या है आपकी, देखिए ये जो प्रोटीन है इंपोर्ट हो रही है, पहले बाइंड, पहले प्री सीक्वेंस में बाइंड किया ट्वेंटी से, देन फाइव से, देन इसको ट्रांसफर कर दिया गया फोर्टी के पास, जो कि सेंट्रल कंपोनेंट होता है, ठीक है। तो प्रोटीन क्या है, इंपोर्ट पोर के थ्रू जाएगी, ठीक है, जा रही है। अब क्या होगा, ये आउटर मेम्ब्रेन को क्रॉस कर गई, अब क्या इंटर मेम्ब्रेन, और इंटर मेम्ब्रेन से क्या आएगा, इनर मेम्ब्रेन। तो इनर मेम्ब्रेन में क्या होता है, ध्यान से समझना, अब क्या करेगी ये प्रोटीन 23, ये टॉम, ये टिम 23 कॉम्प्लेक्स है, इससे बाइंड करेगी और इसको कॉम्प्लेक्स को क्रॉस करते हुए जाएगी। तो इस कॉम्प्लेक्स को जब ये क्रॉस करेगी तो इसे क्या मिलेगा, मैट्रिक्स साइड में टिम 44, ठीक है, टिम 44 और किससे बाइंड किया होगा वो H S P, mitochondrial H S P seventy protein से बाइंड किया होगा। तो क्या होगा, सुनना मेरी बात, समझ आएगा। ये प्रोटीन ट्रांसफर हो रही है, टिम 23 से पास होती हुई जाएगी, ठीक है, टिम 23 से पास होती हुई जैसे ही जा रही है, देखो सुनो मेरी बात, टिम 23 से जैसे ही दे-, देखो टिम फो-, टॉम 40 से पास हुई, टॉम 40 के बाद क्या है, ये बाइंड होती है टॉम 22 से। देखो यहाँ टॉम 22 और है, टॉम 22 से बाइंड होगी, टॉम 22 से बाइंड होती हुई टिम 23 से पास होगी, टिम 23 से जैसे ही ये पास होती हुई जाएगी, इसे मैट्रिक्स साइड में TIM 44 as well as H S P seventy ये बाइंड किए हुए दिखेंगे। मैं बनाती हूँ, रुको, अलग कलर से हाईलाइट करती हूँ। ये देखो, ये दिख रहा है, ये टिम क्या है 44 और ये क्या है H S P seventy, TIM 44 H S P, TIM 44 H S P seventy, ठीक है, TIM 44 H S P mitochondrial H S P seventy. तो प्रोटीन क्या है, टिम 23 कॉम्प्लेक्स से आ रही है इनर मेम्ब्रेन से, और क्या करेगी, टिम 44 mitochondrial H S P के साथ एसोसिएट होके क्या करेगा, रेशेट की तरह काम करेगा। यहाँ क्या होता है, ध्यान से सुनना, यहाँ क्या होता है, देखो मैं समझा रही हूँ यहाँ होता क्या है। देखो ये टिम 44 है और ये mitochondrial H S P seventy है। तो क्या होता है कि ये रिकॉग्नाइज करती हैं हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस को, कि कौन सा हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस है प्रेजेंट प्रोटीन पर, कहाँ पर हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस है। जैसे ही ना हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस मिलता है, ये क्या करते हैं, उससे बाइंड कर जाते हैं, ठीक है, और क्लोजली टाइटली बाउंड हो जाते हैं। पॉलीपेप्टाइड से क्या होते हैं, ये कॉम्प्लेक्स जो है टाइटली एसोसिएट हो जाता है, एडीपी बाउंड होता है एच एस पी सेवेंटी और इससे क्लोजली एसोसिएट हो जाता है। फिर क्या होता है, एटीपी आता है, फिर क्या होता है, एटीपी आता है और ये इसको, इसको क्या करता है, आगे की तरफ पुश करता है। मतलब जैसे ही एटीपी आया, पॉकेट ओपन होती है और पॉलीपेप्टाइड अंदर की तरफ रिलीज होती है। भाई बाहर टिम 23 से कैसे आएगी, ठीक है, तो क्या होता है, टिम 44 और एच एस पी सेवेंटी, ठीक है, ये क्या करते हैं, H S P seventy eighty A D P, A D P bound state में रहता है। क्या करेगा, हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस देखेगा पॉलीपेप्टाइड पे और वहां पर क्लोजली टाइटली बाउंड हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही इसे हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस मिला, ये टाइटली बाउंड हो जाएगा। फिर क्या होता है, एटीपी आता है, एटीपी आएगा, ठीक है, एडीपी, एटीपी जैसे ही आएगा क्या होगा, ये पॉलीपेप्टाइड को रिलीज करवाएगा, पॉकेट ओपन होगी, एच एस पी सेवेंटी क्या करेगा, इस पॉलीपेप्टाइड को ओपन करेगा और जैसे ही फिर अगेन इसे हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस मिलेगा, एडीपी फिर से बाइंड हो जाएगा उस हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस से, फिर एटीपी आएगा, फिर अगेन पॉलीपेप्टाइड को रिलीज करवाएगा। इस तरीके से ये साइकिल चलती रहती है, ठीक है।
इस तरीके से पूरी प्रोटीन क्या होगी, अंदर मैट्रिक्स में आएगी। अंदर पूरी प्रोटीन क्या हो गई, मैट्रिक्स में आ गई। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ बच्चों, बहुत ईजी है, ध्यान से सुनना। देखो आपका प्रोटीन है, ठीक है, उस पर प्री सीक्वेंस होता है जो कि पॉजिटिवली चार्ज होता है। ये प्रोटीन जो है दोबारा से फोल्ड ना हो जाए तो इस पर साइटोसोलिक एच एस पी सेवेंटी आके बाइंड कर लेता है। देन क्या होता है, ये प्री सीक्वेंस सबसे पहले इसे प्री सीक्वेंस बाइंड करता है टॉम ट्वेंटी से। टॉम ट्वेंटी के बाद इसे ट्रांसफर कर दिया जाता है टॉम फाइव पर। देखो टॉम ट्वेंटी यहाँ लिख लो, टॉम लिख देती हूँ, टॉम ट्वेंटी, फिर टॉम फाइव, फिर कौन सा होता है टॉम फोर्टी और फिर टॉम ट्वेंटी टू, ठीक है। ये सीक्वेंस होता है। टॉम ट्वेंटी से पहले प्री सीक्वेंस बाइंड करेगा, फिर ट्रांसफर कर दिया जाएगा फाइव पर, फिर टॉम फोर्टी कॉम्प्लेक्स के थ्रू जो कि सेंट्रल कंपोनेंट उसके पास होगी, फिर in the end TOM twenty two TOM twenty two से क्या करेगी, ये रिकॉग्नाइज अपने आप को इंटरमेम्ब्रेन डोमेन से ये जो प्री सीक्वेंस है बाइंड करेगा intermembrane domain of TOM twenty two, फिर ये इनर मेम्ब्रेन में जाएगी। तो टिम ट्वेंटी थ्री क्या करेगा, टिम ट्वेंटी थ्री कॉम्प्लेक्स से पास होगी, टिम ट्वेंटी थ्री कॉम्प्लेक्स से पास होगी, तो मैट्रिक्स साइड में से टिम forty four H S P seventy के साथ इसे दिखेगा। अब क्या करता है ये TIM forty four with H S P seventy A D P bound state में होता है। क्या होता है कि जैसे ही इसे हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस दिखता है ये टाइटली बाउंड हो जाता है उस पॉलीपेप्टाइड पर, जैसे ही हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस दिखा उससे टाइटली बाउंड हो जाएगा। फिर एटीपी आएगा, ठीक है, एडी एटीपी आएगा, जैसे ही एटीपी आएगा ये सी पॉलीपेप्टाइड रिलीज होगी। फिर अगेन इसे अगर कोई फिर से दिखा हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस, फिर उससे बाउंड हो जाएगा, फिर एटीपी आएगा और फिर अगेन ये क्या होगी, पॉलीपेप्टाइड मैट्रिक्स की तरफ रिलीज होती है, ठीक है। अब ध्यान से तो कुछ बातें समझना। देखो मैट्रिक्स में क्या होता है, नेगेटिव होता है। मैट्रिक्स क्या होती है, नेगेटिवली होती है, समझ रहे हो। मैट्रिक्स क्या है, नेगेटिवली, मैट्रिक्स की जो साइड होती है वो क्या होती है, नेगेटिवली साइड, और ये नेगेटिव और यहाँ पर जो इंटरमेम्ब्रेन स्पेस है ये पॉजिटिवली साइड है, मतलब पॉजिटिव है। तो ये कैसे ग्रेडियंट, मतलब मैट्रिक्स को नेगेटिवली चार्ज होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि देखो आपका पहली बात तो ये जो अमाइनो जो ये सीक्वेंस है क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है, अदरवाइज ये मेम्ब्रेन में अंदर एंटर कर ही नहीं पाएगा। भाई कब एंटर कर पाएगा, जब मैट्रिक्स क्या होगी, नेगेटिवली चार्ज होगी, ठीक है। तो क्या होगा, ये अंदर की तरफ एंटर करेगा तो इसको मैट्रिक्स को नेगेटिवली चार्ज होने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल करता है, होता है, आपको याद हो आपका इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट, हमने ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन में पढ़ा था इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट, कैसे प्रोटॉन जो है मैट्रिक्स की तरफ नेगेटिवली चार्ज होगा, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस पॉजिटिवली चार्ज होगी, ठीक है।
तो प्रोटॉन्स जो हैं हेल्प करते हैं मैट्रिक्स को नेगेटिवली चार्ज होने में, मतलब मैट्रिक्स जो है नेगेटिवली चार्ज रहे। अब क्या होता है, जैसे ही ये प्रोटीन पूरी अंदर आ गई, ध्यान से सुनना, जैसे ही मैं इस चीज़ को रफ कर रही हूँ यहाँ पर, जैसे ही ये प्रोटीन पूरी अंदर की तरफ आ गई, अब क्या करता है MPP, mitochondrial matrix processing peptidase, matrix processing peptidase ये जो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये एमपीपी क्या करता है, ये क्लीव कर देता है इस सीक्वेंस को, इस प्री सीक्वेंस को क्या करता है, क्लीव, रिमूव कर देता है, क्लीव कर देता है। ठीक है, बात समझ आई। प्रोटीन में प्री सीक्वेंस है, उस प्रोटीन के प्री सीक्वेंस को वो कैसे रिमूव होगा, एमपीपी के थ्रू, मैट्रिक्स प्रोसेसिंग पेप्टाइडेस के थ्रू। ठीक है, और फिर क्या होता है, इस प्रोटीन के फोल्डिंग होनी है तो cytosolic HSP, not cytosolic, HSP seventy आएंगे, ठीक है, इस प्रोटीन पे बाइंड करेंगे और इस प्रोटीन की फोल्डिंग होगी। एज वेल एज कई बार क्या होता है, प्रोटीन की फोल्डिंग के लिए अदर एच एस पी सिक्सटी भी आते हैं, एच एस पी सेवेंटी के अलावा एच एस पी सिक्सटी आते हैं, वो भी उसकी और फोल्डिंग रिक्वायर्ड, मतलब और ज़्यादा उसकी फोल्डिंग करने में हेल्प करते हैं प्रोटीन की। बात समझ आई? देखो ये सब तो मैंने लिख दिया है कि क्या होता है, कैसे होता है। मैं दोबारा एक देखो, अब मैं एक बार और बता दे रही हूँ हमने क्या पढ़ा। हमने पढ़ा कि क्या होता है कि प्रोटीन है, ठीक है, प्रोटीन आपका प्री सीक्वेंस होता है, एन टर्मिनल पर प्री सीक्वेंस होता है, ये लाइसिन रिच होता है एंड आर्जिनिन रिच होता है, इसमें कभी भी नेगेटिवली चार्ज अमाइनो एसिड नहीं होंगे इस प्री सीक्वेंस में। तो क्या होता है, ये प्री सीक्वेंस जो है पहले बाइंड करेगा आपका टॉम ट्वेंटी से, देन टॉम ट्वेंटी के बाद इसे ट्रांसफर कर दिया जाएगा टॉम फाइव पर, then TOM forty, then TOM twenty two. अब ये जो प्रोटीन है ये क्या होगा, टिम ट्वेंटी थ्री कॉम्प्लेक्स के थ्रू अंदर की तरफ, मैट्रिक्स के अंदर की तरफ आने की कोशिश करेगा। टिम फोर्टी फोर और माइटोकॉन्ड्रियल एच एस पी कोने में बैठे होते हैं दरवाजे के पास, वो क्या करते हैं, चेक करते हैं क्या हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस है, है तो क्या करते हैं, H S P A D P bound state में उस हाइड्रोफोबिक सीक्वेंस से बाइंड कर जाता है और उसे अंदर नहीं आने देता जब तक एटीपी नहीं आ जाता। जैसे ही एटीपी आएगा इस प्रोटीन को धीरे धीरे अंदर की तरफ रिलीज किया जाता है। ठीक है, जैसे ही ये प्रोटीन अंदर की तरफ आ गई, मैट्रिक्स प्रोसेसिंग पेप्टाइडेस एमपीपी क्या करते हैं, इस प्री सीक्वेंस को क्या कर देते हैं, क्लीव कर देते हैं। इस प्री सीक्वेंस को क्या करेंगे, उस प्रोटीन से क्लीव कर देंगे या कह, कह सकते हैं आप रिमूव कर देगा। अब प्रोटीन अंदर आ गई, ये प्रोटीन है आपकी, अब इस प्रोटीन से H S P seventy bind हो जाते हैं और प्रोटीन की फोल्डिंग में हेल्प करते हैं। देन कई बार ऐसा होता है कुछ प्रोटीन्स के लिए एच एस पी सिक्सटी भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसे आप चैप्रिनियंस कहते हैं, वो भी इसकी और फोल्डिंग में हेल्प करते हैं। बस ये है कि कैसे प्रोटीन कहीं से भी मैट्रिक्स में, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में कैसे प्रोटीन इंपोर्ट होती है। आई होप गाइस आपको ये सब मैंने लिखा हुआ है, आपको आप पढ़ लेना, आपको समझ आ जाएगा। ये जो मटेरियल है मैं Gyanvarsha telegram channel पर शेयर कर दूंगी, ठीक है, वहाँ से ये पीडीएफ आप ले लेना। आई होप गाइस आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। अगर नहीं समझ आया हो आप मुझे एक बार कमेंट बॉक्स में बताना, मैं दोबारा समझाऊंगी। अभी हमारा रह गया है कि कैसे जो प्रोटीन है वो इंपोर्ट होती है इनर मेम्ब्रेन में या फिर आउटर मेम्ब्रेन में, वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। आप हमें फॉलो कर सकते हैं facebook पेज पर fb.me/Gyanvarshabio। ये हमारी मेल आईडी है। अगर आपको कोई डाउट हो या कोई और टॉपिक पढ़ना हो तो आप हमें इस पर मेल कर सकते हैं gyanvarshaquery@gmail.com पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो गाइस प्लीज़ इसे लाइक किया कीजिए, अपने ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कि तुम लोगों को protein trafficking समझ आ भी रही है या नहीं, ठीक है। अगर नहीं आ रही होगी तो मैं दोबारा से वीडियोस बनाऊंगी, दोबारा से कुछ कोशिश करूंगी अच्छे से तुम लोगों को और समझाने की। वैसे इस वीडियो को बार बार, मतलब जैसे अगर एक बार समझ नहीं आए तो एक बार दोबारा रिपीट करके देखना, अच्छे से समझ आ जाएगी, ठीक है। और बाकी मैंने मटेरियल तो इसमें लिख ही दिया है पूरा। तो अगर चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड थैंक यू।